जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर Windows Defender disable हो चुका है। जो देखिए your virus and threat protection is managed by your organisation. Same to same method जो भी मैंने शेयर किया है, सेम टू सेम मेथड को अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपके सिस्टम में भी Windows Defender disable हो जाएगा सक्सेसफुली। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका हो। Welcome back friends, तो मैं फिर से आप लोग के लिए एक Windows 11 का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज एंड तक देखिए। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे, Windows 11 सिस्टम में Microsoft Defender एंटीवायरस को कैसे डिसेबल करते हैं, तो मैं आज आप लोग के लिए डिटेल्स में शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैं आप लोग के लिए एक मेथड नहीं दोनों मेथड दिखाऊंगी। जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए कैसे हम लोग Windows 11 सिस्टम में Microsoft Defender एंटीवायरस को डिसेबल करते हैं step by step. इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग लाइक एंड शेयर कमेंट कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे डिसेबल करेंगे Windows Defender को Windows 11 सिस्टम में। तो चलिए देखते हैं step by step. तो यहाँ पर मैं आप लोग के लिए मैं वर्जन भी चेक करके दिखाई देता हूँ। जो देखिए मैं यहाँ पर विंडोज का 22 H2 and OS build किया है 22621.1778 वर्जन यूज कर रहा हूँ, जो नॉर्मल वर्जन है। अगर आप डेव चैनल यूज कर रहे हैं, नहीं तो बीटा चैनल, नहीं तो रिलीज प्रीव्यू, नहीं तो कैनरी चैनल अगर आप यूज कर रहे हैं तो आप इस मेथड को अप्लाई कर पाएंगे, तो वहां पर भी इजीली डिसेबल हो जाएगा Windows Defender. तो चलिए देखते हैं। तो देखिए फर्स्ट यहाँ पर हम लोग जो settings को ओपन करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से settings को ओपन कर चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर मैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Windows सिक्योरिटी का ऑप्शन, जस्ट यहाँ पर हम लोग Windows सिक्योरिटी को ओपन करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ओपन Windows सिक्योरिटी, जस्ट यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने और भी डिटेल्स ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए virus एंड threat protection में। देन उसके बाद यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। यहाँ पर हम लोग जो जाएंगे जो देखिए मैनेज एंड settings में, जस्ट यहाँ पर हम लोग मैनेज settings में जाएंगे। मैनेज settings में जाने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए real time protection, cloud delivery protection, automatic sample submission, then उसके बाद यहाँ पर temper protection. तो देखिए यहाँ पर हम लोग इन सबको ऑन है बाय डिफॉल्ट, तो यहाँ पर हम लोग ऑफ करेंगे। ऑफ करेंगे कौन सा option, just for temper protection को। जो देखिए ये है temper protection, जस्ट मैं इसको ऑन है, मैं इसको ऑफ करता हूँ। देन उसके बाद येस एंड नो का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट येस बटन में आप क्लिक कर दीजिए। तो देखिए एंड बाकी सब जो भी है यहाँ पर real time protection, cloud delivery protection and automatic sample submission, तो देखिए इसको आप ऑन रहने दीजिए, जस्ट temper protection को ऑफ कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ customization करना पड़ेगा। कहाँ पर customization करेंगे इस बार हम लोग देखते हैं step by step. जो भी मेथड मैं दिखाऊंगी सेम टू सेम मेथड को अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपके सिस्टम में भी Windows Defender disable हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हम लोग फर्स्ट ओपन करेंगे विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करेंगे तो रन ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए registry editor. Registry editor को ओपन करने के लिए जो कमांड है जो देखिए R E G E D I T, just ये शॉर्ट फॉर्म है। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट यहाँ पर आपके सामने registry editor ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग जो भी काम करेंगे जो देखिए H K E Y local machine, जो देखिए थर्ड नंबर जो यहाँ पर जो पॉइंट दिखाई दे रही है, just H K E Y local machine, इसको हम लोग एक्सपेंड करेंगे। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर हम लोग जाएंगे जो देखिए सॉफ्टवेयर में, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो सॉफ्टवेयर को हम लोग एक्सपेंड करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग मूव करेंगे पॉलिसीज में। पॉलिसीज कहाँ पर है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए पॉलिसीज, तो यहाँ पर हम लोग पॉलिसीज को एक्सपेंड करेंगे। देन उसके बाद हम लोग मूव करेंगे जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट, तो देखिए यहाँ पर हम लोग माइक्रोसॉफ्ट को एक्सपेंड करते हैं। देन उसके बाद मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, आई होप आप लोग यहाँ पर अच्छी तरह से देख पाएंगे। देन उसके बाद हम लोग मूव करेंगे जो देखिए Windows Defender, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Windows Defender. देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग Windows Defender को एक्सपेंड करने के बाद Windows Defender को ऊपर सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर जो देखिए यहाँ पर जो राइट साइड है, राइट साइड में यहाँ पर हम लोग customization करेंगे। customization कैसे करेंगे तो चलिए देखते हैं step by step. तो इसके लिए मैं यहाँ पर फुल स्क्रीन कर लेता हूँ, आई होप आप लोग अच्छी तरह से देख पाएंगे। जो देखिए मैं फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ। जो देखिए यहाँ पर फर्स्ट हम लोग एच के लोकल मशीन में गए थे, देन उसके बाद सॉफ्टवेयर में आए थे, देन उसके बाद पॉलिसीज, देन उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट, देन उसके बाद Windows Defender, जो देखिए ये है Windows Defender. देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर न्यू का ऑप्शन आ रही है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग D W O R D thirty two bit value, just इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक वैल्यू डेटा यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा। वैल्यू डेटा का नेम भी प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो पहले हम लोग जान लेते हैं, देन उसके बाद हम लोग वैल्यू डेटा प्रोवाइड करेंगे। हम लोग जो भी नेम देंगे, जो देखिए डिसेबल एंटी स्पाईवेयर, जो देखिए डिसेबल का डी कैपिटल होगा, ई यहाँ पर कैपिटल होगा एंड यहाँ पर एस कैपिटल होगा। जो देखिए डिसेबल एंटी स्पाईवेयर, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक विंडो ओपन हो जाएगा, जो देखिए वैल्यू डेटा। तो देखिए वैल्यू डेटा बाय डिफॉल्ट जीरो है, तो यहाँ पर जीरो को रिमूव कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको वन टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए डिसेबल एंटी स्पाईवेयर। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद न्यू में आना पड़ेगा। देन उसके बाद D W O R D thirty two bit value, just यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद और भी एक यहाँ पर एंट्री करना पड़ेगा। इसका नेम क्या देंगे तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो देखिए इसका जो नेम है, जो देखिए डिसेबल रियल टाइम मॉनिटरिंग, जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा, आर यहाँ पर कैपिटल होगा एंड यहाँ पर एम यहाँ पर कैपिटल होगा। जो देखिए डिसेबल रियल टाइम मॉनिटरिंग, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद सेम टू सेम यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगा, जो देखिए वैल्यू डेटा बाय डिफॉल्ट जीरो है, तो यहाँ पर आप इसको वन कर दीजिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद न्यू में आइए। देन उसके बाद D W O R D. Then उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए नेम है डिसेबल एंटी वायरस। तो देखिए यहाँ पर डी कैपिटल होगा, ए यहाँ पर कैपिटल होगा एंड we यहाँ पर कैपिटल होगा। जो देखिए डिसेबल एंटी वायरस, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने फिर से एक विंडो ओपन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर वैल्यू डेटा जीरो है तो इसको वन कर दीजिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए फिर से राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर D W O R D thirty two bit value, just इसके ऊपर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए इसका जो नेम है, जो देखिए डिसेबल स्पेशल रनिंग मोड। तो देखिए यहाँ पर डी कैपिटल होगा, एस यहाँ पर कैपिटल होगा, आर यहाँ पर कैपिटल होगा एंड मोड्स यहाँ पर कैपिटल होगा, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर आपको वैल्यू डेटा टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए बाय डिफॉल्ट जीरो है तो इसको आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए।
देन उसके बाद फिर से यहाँ पर आप राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद न्यू में आइए, देन उसके बाद D W thirty two bit value just इसके ऊपर क्लिक करिए। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए नेम है डिसेबल रूटीनली टेकिंग एक्शन। जो देखिए डी कैपिटल होगा, आर यहाँ पर कैपिटल होगा, टी यहाँ पर कैपिटल होगा, ए यहाँ पर कैपिटल होगा, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर एडिट वैल्यू डेटा जो देखिए बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जीरो है तो यहाँ पर आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर आपको फिर से राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद D W thirty two bit value में फिर से आपको जाना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। इसका जो नेम देंगे जो देखिए सर्विस कीप अलाइव, जो देखिए सर्विस एस यहाँ पर कैपिटल होगा, के यहाँ पर कैपिटल होगा, ए यहाँ पर कैपिटल होगा एंड बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद यहाँ पर इसके ऊपर डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर edit D W thirty two bit value, जो देखिए वैल्यू डेटा यहाँ पर जीरो है तो आप यहाँ पर जीरो ही रहने दीजिए, यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर हम लोग ने टोटल एक दो तीन चार पाँच छह यहाँ पर छह यहाँ पर एंट्री की है डी डब्ल्यू ओ आर डी। तो देखिए सेम टू सेम ऐसा ही आपको करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर राइट साइड में जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Windows Defender फोल्डर, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट करके रखा हूँ। जो देखिए इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर आपको न्यू में जाना पड़ेगा। न्यू में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो देखिए की बोल के यहाँ पर एक ऑप्शन है, जो देखिए की, जो देखिए जस्ट यहाँ पर आप की बटन में क्लिक कर दीजिए। की बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस फोल्डर का नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे, जो देखिए real R E A L real hyphen, then उसके बाद time T I A M E time, then उसके बाद यहाँ पर स्पेस दीजिए, देन उसके बाद प्रोटेक्शन, जो देखिए P R O T E C E C T I O N, जो देखिए रियल टाइम प्रोटेक्शन, तो यहाँ पर आपको इसको टाइप करना पड़ेगा। जो देखिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए R E A L real hyphen, then उसके बाद टाइम स्पेस, देन उसके बाद प्रोटेक्शन, जो देखा आर यहाँ पर कैपिटल होगा, टी यहाँ पर कैपिटल होगा एंड पी यहाँ पर कैपिटल होगा। देन उसके बाद रियल टाइम प्रोटेक्शन के ऊपर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेम टू सेम यहाँ पर राइट क्लिक करना पड़ेगा, देन उसके बाद न्यू, देन उसके बाद D W O R thirty two bit value में यहाँ पर कुछ वैल्यू एंट्री करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग step by step देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम लोग फिर से राइट क्लिक करते हैं, देन उसके बाद न्यू में आते हैं, देन उसके बाद D W O R D thirty two bit value, just इसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए इसका जो नेम होगा, जो देखिए डिसेबल बिहेवियर मॉनिटरिंग, जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा, बी यहाँ पर कैपिटल होगा एंड यहाँ पर एम यहाँ पर कैपिटल होगा। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर edit D W O R D thirty two bit value, जो देखिए value data by default zero है तो इसको जीरो को रिमूव करके यहाँ पर आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद न्यू, देन उसके बाद D W thirty two bit value में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए डिसेबल ऑन एक्सेस प्रोटेक्शन, जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा, ऑन टी यहाँ पर ओ कैपिटल होगा, ए यहाँ पर कैपिटल होगा, पी यहाँ पर कैपिटल होगा, जो देखिए disable on access protection. Then उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर edit D W O R D thirty two bit value, जो देखिए वैल्यू डेटा बाय डिफॉल्ट जीरो है तो जीरो को रिमूव करके यहाँ पर आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद न्यू में आइए। देन उसके बाद D W O R D thirty two bit value में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए डिसेबल रियल टाइम मॉनिटरिंग यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा, आर यहाँ पर कैपिटल होगा, एम यहाँ पर कैपिटल होगा, बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर वैल्यू डेटा है, जस्ट यहाँ पर वैल्यू डेटा जीरो है तो यहाँ पर आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद न्यू, देन उसके बाद D W O R D thirty two feet value में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से और भी एक नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए नेम है disable scan on real time enable, जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा, एस यहाँ पर कैपिटल होगा, ऑन यहाँ पर ओ कैपिटल होगा एंड आर कैपिटल होगा एंड ई यहाँ पर कैपिटल होगा एंड बीच में कोई भी स्पेस नहीं है, जो भी है सेम टू सेम आपको ऐसा ही लिखना पड़ेगा। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद फिर से एक विंडो आ जाएगा, जो देखिए वैल्यू डेटा बाय डिफॉल्ट जीरो है तो यहाँ पर आप वन कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर ओके कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर जो भी काम था यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद फिर से आप विंडोज डिफेंडर फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको न्यू में जाना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से की बटन में क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक जो देखिए एक फोल्डर जैसा क्रिएट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फोल्डर का नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। नेम क्या देंगे जो देखिए इस पर हम लोग देखते हैं। जो देखिए नेम देंगे सिग्नेचर अपडेट, तो देखिए एस आई जी, देन उसके बाद N A T U R E signature space update, जो देखिए ये है टोटली फोल्डर का नेम। जो देखिए सिग्नेचर एस यहाँ पर कैपिटल होगा एंड आ अपडेट्स यहाँ पर यू यहाँ पर कैपिटल होगा। जो देखिए बीच में एक स्पेस है, जो देखिए सिग्नेचर स्पेस अपडेट्स, तो देखिए यहाँ पर इस फोल्डर का नेम क्रिएट करना पड़ेगा। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना पड़ेगा, देन उसके बाद न्यू, देन उसके बाद D W O R D thirty two bit value, just इसके ऊपर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर value name and value data provide करना पड़ेगा। तो नेम क्या देंगे, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो नेम देंगे, जो देखें force update from M U, जो देखे फोर्स यहाँ पर फोर्स का एफ यहाँ पर कैपिटल होगा, यू यहाँ पर कैपिटल होगा एंड यहाँ पर फ्रॉम का एफ कैपिटल होगा एंड यहाँ पर एम यहाँ पर कैपिटल होगा। जो देखिए force update from M U, then उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो value data by default zero है, आप जीरो ही रहने दीजिए, यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप फिर से Windows Defender फोल्डर जो है इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद न्यू में आ जाइए। देन उसके बाद यहाँ पर आप की बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक फोल्डर का नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। फोल्डर का नेम क्या देंगे, जो देखिए स्पाईनेट, जो देखिए S P Y N E T, जो देखिए एस यहाँ पर कैपिटल होगा। देन उसके बाद फिर से स्पाईनेट के ऊपर यहाँ पर स्पाईनेट यहाँ पर हम लोग ने फोल्डर क्रिएट किया है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से राइट क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद न्यू, देन उसके बाद यहाँ पर D W O R D thirty two bit value, just यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। देन उसके बाद फिर से यहाँ पर आपको एक वैल्यू डेटा एंड यहाँ पर नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए इस बार हम लोग, तो देखिए यहाँ पर हम लोग जो फोल्डर का नेम देंगे, जो देखिए यहाँ पर हम लोग जो नेम देंगे, जो देखिए disable block at first seen, जो देखिए ये है टोटली नेम। जो देखिए डी यहाँ पर कैपिटल होगा एंड बी यहाँ पर कैपिटल होगा, ए यहाँ पर कैपिटल होगा, एफ एफ यहाँ पर कैपिटल होगा एंड सीन यहाँ पर कैपिटल होगा। जो भी है सेम टू सेम ऐसा ही रहने दीजिए। यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए एंड बीच में कोई भी स्पेस मत दीजिए। अगर आप स्पेस दे देंगे तो यहाँ पर काम नहीं होगा। तो देखिए disable block at first seen, then उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए edit D W O R D thirty two bit value, जो देखिए value data by default zero है, तो देखिए जीरो को आप रिमूव कर दीजिए। देन उसके बाद वन यहाँ पर टाइप करके ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी काम था registry editor का टोटली कंप्लीट हो चुका है। एंड यहाँ पर हम लोग ने जो भी नेम प्रोवाइड किए हैं तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका नेम दे दूंगा, आप इजीली देख के आप कर पाएंगे आपके सिस्टम में भी। तो डोंट वरी।
तो चलिए यहाँ पर जो भी काम था registry editor का कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं registry editor को क्लोज करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए group policy editor में। तो चलिए group policy editor को कैसे हम लोग ओपन करते हैं, तो इसके लिए विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप टाइप करिए जो देखिए G P edit, G P E D I T dot M S C, जो देखिए ये है शॉर्ट फॉर्म। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए group policy editor ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद मैं यहाँ पर फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। आई थिंक आप लोग अच्छी तरह से देख पाएंगे। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन है एंड यहाँ पर यूजर कॉन्फ़िगरेशन है। तो जो भी काम करेंगे यहाँ पर हम लोग कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर ही करेंगे। जो देखिए कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन में यहाँ पर सॉफ्टवेयर settings है, विंडोज settings है एंड यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग जो काम करेंगे जो देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स के ऊपर, जो देखिए लास्ट ऑप्शन है जो देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स, तो जस्ट इसको हम लोग एक्सपेंड करते हैं। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर हम लोग मूव करेंगे जो देखिए विंडोज कंपोनेंट। तो देखिए विंडोज कंपोनेंट लास्ट ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर हम लोग एक्सपेंड करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग जाएंगे जो देखिए Microsoft Defender एंटीवायरस। तो देखिए Microsoft Defender एंटीवायरस, तो आपको थोड़ा सा सर्च करना पड़ेगा, जो देखिए आपको यहाँ पर इजिली मिल जाएगा। जो देखिए Microsoft Defender एंटीवायरस, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग जो ऑप्शन को यहाँ पर डिसेबल करेंगे वो है turn off Microsoft Defender antivirus. जो देखिए यहाँ पर सेकंड जो ऑप्शन दिखाई दे रही है, जो देखिए turn off Microsoft Defender antivirus. तो देखिए यहाँ पर नॉट कॉन्फ़िगरेशन है एंड यहाँ पर कॉमन भी नो है। तो देखिए इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए तीनों ऑप्शन दिखाई दे रही है। जो देखिए यहाँ पर हम लोग डिसेबल करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर अप्लाई बटन में क्लिक करेंगे। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक करेंगे। जो देखिए इसका जो देखिए स्टेट डिसेबल हो चुका है एंड इससे पहले यहाँ पर नॉट कॉन्फ़िगरेशन था। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक ऑप्शन में डिसेबल करना पड़ेगा। कौन सा ऑप्शन है जो देखिए allow anti malware service to remaining always, जो देखिए ये है ऑप्शन, जो देखिए लास्ट से थोड़ा सा ऊपर में, जो देखिए इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद फिर से एक विंडो आ जाएगा, जो देखिए यहाँ पर आप डिसेबल बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए रियल टाइम प्रोटेक्शन, जो देखिए इस फोल्डर के ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए Turn off real time protection, जो देखिए turn off real time protection जो देखिए फर्स्ट ऑप्शन है, जस्ट इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप डिसेबल कर दीजिए। देन उसके बाद अप्लाई बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए विंडोज सिक्योरिटी का यहाँ पर पॉपअप विंडो आ चुका है। तो चलिए इसको मैं क्लोज करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक ऑप्शन को डिसेबल करना पड़ेगा। कौन सा ऑप्शन है? जो देखिए टर्न ऑफ बिहेवियर मॉनिटरिंग, जो देखिए सेकंड जो ऑप्शन है, जस्ट इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। देन उसके बाद डिसेबल बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद अप्लाई बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद ओके बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी काम था यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है, जो देखिए लोकल group policy editor. तो चलिए मैं यहाँ पर इसको टोटली क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक ऑप्शन में जाना पड़ेगा। कौन सा ऑप्शन है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से यहाँ पर विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए task, T A S K, task schedule S C, then उसके बाद H D dot M S C, then उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। जो देखिए task scheduler का जो देखिए ये शॉर्ट फॉर्म है। अगर आप इस शॉर्ट फॉर्म नहीं देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप task scheduler टाइप कर लीजिए, तो यहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगा। जो देखिए task scheduler, तो मैं आप लोग के लिए एक बार दिखा देता हूँ। जो देखिए task scheduler, जो देखिए ये जो ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सेम टू सेम आउटपुट आपके सामने आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर भी आपको कुछ customization करना पड़ेगा। customization कहाँ पर करेंगे इस बार हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए task scheduler लाइब्रेरी का ऑप्शन है, तो जस्ट यहाँ पर आप लोग एक्सपेंड करते हैं। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट बोल के एक फोल्डर दिखाई दे रही है, तो मैं इसको भी एक्सपेंड करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए तीनों ऑप्शन दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर हम लोग विंडोज को एक्सपेंड करते हैं। विंडोज को एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आपको फाइंड करना पड़ेगा जो देखिए windows defender कहाँ पर है। तो चलिए यहाँ पर windows defender आपको लास्ट में मिल जाएगा। जो देखिए ये है windows defender. तो जस्ट यहाँ पर windows defender के ऊपर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर जो भी नेम है जो देखिए Windows Defender cache maintenance, Windows Defender clean up, then उसके बाद Windows Defender scheduler scan, then उसके बाद Windows Defender वेरिफिकेशन। जो देखिए स्टेटस सब कुछ यहाँ पर रेडी दिखाई दे रही है। तो देखिए इसको आपको डिसेबल करना पड़ेगा। डिसेबल कैसे करेंगे तो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन है। जो देखिए आप इसके ऊपर राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद डिसेबल का ऑप्शन है, तो ऐसे करके भी आप कर सकते हैं। नहीं तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए, तो देखिए यहाँ पर भी डिसेबल का ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आप इसको भी नहीं करना चाहते हैं तो आप एक एक करके कंट्रोल बटन को प्रेस कर लीजिए कीबोर्ड से। कंट्रोल बटन को प्रेस करने के बाद सबको एक साथ सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करिए, देन उसके बाद यहाँ पर डिसेबल का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर हम लोग डिसेबल बटन में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए स्टेटस यहाँ पर डिसेबल हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर task scheduler का जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद आपको सिस्टम को एक बार restart करना पड़ेगा। अगर आप restart नहीं करेंगे तो उसका इफेक्ट नहीं देख पाएंगे। तो देखिए मैं इस सिस्टम को एक बार restart करता हूं, देन उसके बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है हम लोग उस प्रोसेस को हम लोग step by step कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए
फाइनली सिस्टम ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो देखिए Windows Defender disable हुआ है कि नहीं। तो चलिए इसके लिए यहाँ पर हम लोग पहले settings को ओपन करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन, जस्ट यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं Windows security, जस्ट यहाँ पर Windows security में जाने के बाद यहाँ पर virus and threat protection में क्लिक करते हैं। Virus and threat protection में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए गेटिंग प्रोटेक्शन इन्फो, जो देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रही है। प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए रेड कलर का एक मैसेज आ जाएगा। जो देखिए जब भी आप रेड कलर का मैसेज आ जाएगा तो मान के चलिए आपका जो भी Windows Defender एंटीवायरस है ये डिसेबल हो चुका है सक्सेसफुली। तो देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं यहाँ, यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को ही अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप देखेंगे आपके सिस्टम का जो देखिए Windows Defender एंटीवायरस था ये डिसेबल हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर Windows Defender disable हो चुका है। जो देखिए your virus and threat protection is managed by your organisation. Same to same method जो भी मैंने शेयर किया है सेम टू सेम मेथड को अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपके सिस्टम में भी Windows Defender disable हो जाएगा सक्सेसफुली। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। तो देखिए यहाँ पर तो हम लोग ने डिसेबल कर लिया है जो देखिए Windows Defender को। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं यहाँ पर Windows Defender को फिर से मैं ओपन करना चाहता हूँ तो कैसे करेंगे, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं step by step. तो इसके लिए यहाँ पर आपको इसको क्लोज करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा जो देखिए registry editor. तो जस्ट यहाँ पर येस एंड नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी पाथ था जो देखिए यहाँ पर हम लोग ने पहले किए थे एच के लोकल मशीन, देन उसके बाद सॉफ्टवेयर, देन उसके बाद पॉलिसीज, देन उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट, देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए Windows Defender. जो देखिए Windows Defender, जो देखिए यहाँ पर हम लोग ने जो भी नेम एंड वैल्यू यहाँ पर टाइप किए थे सेम टू सेम आपको भी करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर हम लोग ने जो वैल्यू एंड यहाँ पर नेम प्रोवाइड किए हैं इसको डिलीट करना पड़ेगा। कैसे डिलीट करेंगे इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो देखिए वैल्यू डेटा वन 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 है एंड लास्ट जो ऑप्शन है इसको जीरो है। तो देखिए इसको पहले एक एक करके सिलेक्ट कर लीजिए। आप कीबोर्ड से कंट्रोल बटन को प्रेस कर लीजिए। कंट्रोल बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप टोटल
सिक्स ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग ने सिक्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। देन इसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए confirm value delete yes and no का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आप येस बटन में क्लिक कर दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, इसको आप डिलीट मत कर दीजिए। तो ये जो भी है सेम टू सेम ऐसे ही रहने दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग जाएंगे जो देखिए रियल टाइम प्रोटेक्शन, जो देखिए रियल टाइम प्रोटेक्शन बोल के यहाँ पर हम लोग ने जो value data and name provide किए थे। जो देखिए यहाँ पर जो भी फोल्डर दिखाई दे रही है इसको आप टोटली राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर डिलीट बटन में क्लिक करिए तो देन उसके बाद कॉन्फर्म की डिलीट येस एंड नो, तो यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। जो देखिए ये डिलीट हो जाएगा सक्सेसफुली। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सिग्नेचर अपडेट, तो इसको भी आप राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद डिलीट बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट येस बटन में क्लिक कर दीजिए। तो देखिए ये भी डिलीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर स्पाई नेट, तो देखिए स्पाई नेट के ऊपर आप राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद डिलीट बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा, जस्ट यहाँ पर आप येस बटन में क्लिक कर दीजिए। जो भी काम था यहाँ पर registry editor का registry editor कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद आप registry editor को क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखिए G P edit dot M S C. Then उसके बाद एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर हम लोग थोड़ी देर पहले किए थे, जो देखिए यहाँ पर, अ, कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन में जो देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स में आइए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए विंडोज कंपोनेंट। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए Microsoft Defender एंटीवायरस। तो देखिए यहाँ पर आप थोड़ा सा सर्च कर लीजिए Microsoft Defender एंटीवायरस कहाँ पर है, जो देखिए ये है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग कुछ ऑप्शन को डिसेबल किए थे, उसको नॉट कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा। अगर आप नॉट कॉन्फ़िगरेशन नहीं करेंगे तो Windows Defender ऑन नहीं होगा। तो मैं पहले आप लोगों के लिए क्लियर कर देता हूँ। तो इसके लिए जो भी मेथड मैं शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को ही आप फॉलो करिए। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए turn off Microsoft Defender antivirus. तो देखिए यहाँ पर हम लोग ने registry editor से कुछ डिलीट किए थे। तो देखिए डिलीट करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए टर्न ऑन virus protection का पॉपअप विंडो आ चुका है। तो इसको आप क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए turn on Windows Defender antivirus. तो देखिए यहाँ पर तीनों ऑप्शन है, नॉट कॉन्फ़िगरेशन में आप क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए allow anti malware service to remaining running always. तो देखिए बाय डिफॉल्ट डिसेबल है, इसको भी हम लोग डबल क्लिक करते हैं। देन उसके बाद नॉन कॉन्फ़िगरेशन में आप क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद रियल टाइम प्रोटेक्शन जो फोल्डर है इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। जो देखिए फर्स्ट यहाँ पर हम लोग ने दोनों ऑप्शन में customization किए थे, जो देखिए turn off, real time protection, तो इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। देन उसके बाद नॉट कॉन्फ़िगरेशन में आप क्लिक करिए। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक करिए।
देन उसके बाद टर्न ऑन बिहेवियर मॉनिटरिंग, तो इसके ऊपर आप डबल क्लिक करिए। देन उसके बाद नॉट कॉन्फ़िगरेशन में आप क्लिक करिए। देन उसके बाद अप्लाई एंड ओके बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी ग्रुप पॉलिसी का काम था कंप्लीट हो चुका है, मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद फिर से विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करिए, रन ओपन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपको ओपन करना पड़ेगा taskshuduler. Taskshuduler का जो शॉर्ट फॉर्म है, जो देखिए अगर आप रन से ओपन करना चाहते हैं तो task T A S K task scheduler S C H D dot M S C. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने taskshuduler ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद taskshuduler लाइब्रेरी बोल के यहाँ पर एक ऑप्शन है, तो यहाँ पर हम लोग एक्सपेंड करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग माइक्रोसॉफ्ट को एक्सपेंड करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट को एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपको विंडोज को एक्सपेंड करना पड़ेगा। विंडोज को एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपको Windows Defender सर्च करना पड़ेगा। जो देखिए Windows Defender आपको लास्ट में मिल जाएगा। जो देखिए ये है Windows Defender का ऑप्शन। तो देखिए यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो भी ऑप्शन था थोड़ी देर पहले मैंने डिटेल्स में शेयर किए थे, जो देखिए Windows Defender cache maintenance, then उसके बाद क्लीन अप, देन उसके बाद शेड्यूलर, देन उसके बाद वेरिफिकेशन। जो भी ऑप्शन है यहाँ पर डिसेबल हम लोग ने कर दिए थे, तो इसको एनेबल करना पड़ेगा। एनेबल करने के लिए आप कंट्रोल बटन को कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद एक एक करके सिलेक्ट करिए। सिलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करिए। देन उसके बाद एनेबल बटन में क्लिक कर दीजिए। एनेबल बटन में क्लिक करने के बाद स्टेटस इससे पहले डिसेबल था एंड रेडी हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। देन उसके बाद taskshuduler का भी क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद आप सिस्टम को एक बार restart करिए। अगर आप restart नहीं करेंगे तो उसका इफेक्ट नहीं देख पाएंगे। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूं। तो चलिए मैं सिस्टम को एक बार restart करता हूं। फाइनली सिस्टम ओपन हो चुका है। देन उसके बाद हम लोग देखते हैं जो देखिए Windows Defender यहाँ पर सक्सेसफुली ऑन हो चुका है कि नहीं। तो चलिए, तो इसके लिए पहले हम लोग settings को ओपन करते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा जो देखिए प्राइवेसी एंड security option में। देन उसके बाद यहाँ पर Windows security option में जाना पड़ेगा। देन उसके बाद आप ओपन Windows सिक्योरिटी में आ जाइए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको virus एंड threat protection में जाना पड़ेगा। जो देखिए virus एंड threat protection ये ऑप्शन है, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सब कुछ ऑन हो चुका है। जो देखिए इससे पहले ये ऑप्शन नहीं आ रही थी। जो देखिए यहाँ पर रेड कलर का एक मैसेज आ रही थी, जो देखिए your virus threat protection manage to be organisation, जो देखिए सेम टू सेम एक मैसेज आ रही थी। जो देखिए इस ऑप्शन जो देखिए अभी नहीं आ रही है। तो मान के चलिए यहाँ पर सक्सेसफुली Windows Defender जो था ये ऑप्शन एनेबल हो चुका है। बट एक ऑप्शन अभी भी डिसेबल है, जो देखिए आपको उसको मैनुअली एनेबल करना पड़ेगा। अगर आप इसको एनेबल नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। कौन सा ऑप्शन है तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर करता हूं। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए virus and threat protection settings, जो देखिए यहाँ पर मैनेज settings का बोल के ये यहाँ पर एक ऑप्शन है। जस्ट यहाँ पर हम लोग मैनेज settings में आते हैं। मैनेज settings में आने के बाद जब हम लोग ने फर्स्ट टाइम जो देखिए virus and threat protection में आए थे, जो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन हम लोग ने डिसेबल किए थे, जो देखिए temper protection, जो देखिए temper protection यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होगा, यहाँ पर आपको मैनुअली ऑन करना पड़ेगा। तो देखिए मैं इसको ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट येस बटन में आप क्लिक कर दीजिए। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए बाय डिफॉल्ट जो भी था Windows Defender ऑन था, यहाँ पर ऑन हो चुका है। कोई भी एरर अभी तक भी नहीं आया है। सेम टू सेम अगर अगर आप मेथड को अप्लाई करेंगे तो, तो आपको सिस्टम को भी Windows Defender आप डिसेबल कर पाएंगे एंड इनेबल भी कर पाएंगे। अगर आप कोई भी बीच में एक स्टेप मिस्टेक कर देंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। Then उसके बाद मैं आप लोग के लिए एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, जो भी हम लोग ने registry editor में जाके जो भी हम लोग ने value data and value name provide किया है, सेम टू सेम आपको ही प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा वहां पर गड़बड़ कर देंगे तो, तो ये Windows Defender disable नहीं होगा। तो मैं आप लोग के लिए पहले क्लियर करता हूँ, नहीं तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। जो भी हम लोग ने registry editor में वैल्यू डेटा एंड यहाँ पर नेम प्रोवाइड किया है, तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप इजीली देख के आपके सिस्टम में भी आप इजीली एनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे Windows Defender को। I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। तो देखिए ये है फर्स्ट मेथड। अगर आप इस मेथड को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं इस मेथड को अप्लाई करना नहीं चाहता हूँ, ये थोड़ा सा लॉन्ग मेथड है, तो इसके लिए मैं आप लोग के लिए सेकेंड मेथड शेयर करूंगी। सेकेंड मेथड कौन सा है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। सेकेंड मेथड के लिए आपको इसी वेबसाइट में आना पड़ेगा, तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगी। Then उसके बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। जो देखिए सॉफ्टवेयर का नेम क्या है, जो देखिए defender controller version 2.1। Then उसके बाद यहाँ पर आप पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। जो देखिए यहाँ पर defender कंट्रोलर वर्जन 2.1, अगर आप step by step details में रीड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप रीड भी कर पाएंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए डाउनलोड का ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पर जस्ट फॉर डाउनलोड बटन में क्लिक करिए तो देखिए एक छोटा सा केबी का एक सॉफ्टवेयर है, तो ये इजीली डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर आपको आपके सिस्टम में विनरार होना चाहिए। अगर आपके पास सेवन जीबी है तो सेवन जीबी से ये एक्सट्रैक्ट नहीं होगा। तो देखिए इसके लिए आपको विनरार होना चाहिए। Then उसके बाद उस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट करिए। एक्सट्रैक्ट करने के बाद और भी एक फोल्डर होगा, उस फोल्डर में जाइए। उस फोल्डर में जाने के बाद वहां पर आपको एक नोटपैड दिखाई देगा। नोटपैड में आपको एक पासवर्ड मिलेगा। पासवर्ड आप टाइप कर लीजिए, नहीं तो कॉपी कर लीजिए। देन उसके बाद आपको और भी एक यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फोल्डर मिलेगा, जो देखिए उसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको पासवर्ड देना पड़ेगा। पासवर्ड देने के बाद ही आप मेन फोल्डर में जा सकते हैं। तो देखिए मैं इस प्रोसेस को पहले करके रखा हूँ, तो पहले मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। तो इसके लिए मैं फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड्स के अंदर ये मिल जाएगा, जो देखिए यहाँ पर, जो देखिए यहाँ पर defender कंट्रोलर वर्जन 2.1 एंड इसका जो साइज है 533 KB। तो आई होप आप लोग को डाउनलोड करने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। देन उसके बाद इसको रन करने के लिए पहले आपको दोनों ऑप्शन को डिसेबल करना पड़ेगा। अगर आप डिसेबल नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली virus डिटेक्टेड हो जाती है। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। तो इसके लिए कौन सा दोनों ऑप्शन को डिसेबल करना पड़ेगा तो पहले हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से settings ऑप्शन में जाता हूँ। देन उसके बाद प्राइवेसी एंड settings में आता हूँ। देन उसके बाद Windows सिक्योरिटी में आता हूँ। देन उसके बाद virus एंड threat protection में आता हूँ। Virus एंड threat protection में आने के बाद यहाँ पर मैनेज settings में आता हूँ। मैनेज settings में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए रियल टाइम प्रोटेक्शन, इसको आप ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर temper protection को आप ऑन है तो इसको आप ऑफ कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर पॉपअप विंडो आ जाएगा, तो मैं इसको क्लोज करता हूँ। देन उसके बाद इस विंडो को क्लोज कर देता हूँ। देन उसके बाद defender कंट्रोलर वर्जन 2.1, तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए यहाँ पर ये दोनों ऑप्शन दिखाई दे रही है। एक ऑप्शन है जो देखिए configuration setting and second option है जो देखिए एप्लीकेशन। तो देखिए इस एप्लीकेशन के ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर में क्लिक करिए। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट येस बटन में क्लिक कर दीजिए। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए फिर से यहाँ पर threat protection आ चुका है, जो देखिए। तो चलिए कोई बात नहीं है, तो मैं इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। देन उसके बाद इसको भी मिनिमाइज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए दोनों ऑप्शन दिखाई दे रही है, जो देखिए disable Windows defender and second option है जो देखिए Windows defender enable. तो देखिए यहाँ पर अदर्स ऑप्शन है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग डिसेबल करेंगे Windows Defender को। तो देखिए फर्स्ट जो ऑप्शन है जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्लीज वेट आएगा। प्लीज वेट आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए Windows Defender is turn off, जो देखिए यहाँ पर क्रॉस मार्क आ चुका है। तो चलिए फाइनली defender यहाँ पर डिसेबल हुआ है कि नहीं देखते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से settings को जाता हूँ। देन उसके बाद settings बटन में जाने के बाद यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आता हूँ। देन उसके बाद Windows सिक्योरिटी में आता हूँ। Windows सिक्योरिटी में आने के बाद virus एंड threat protection में आता हूँ। Virus एंड threat protection में आने के बाद सेम टू सेम मैसेज यहाँ पर आप लोग थोड़ी देर पहले देखे थे, जो देखे हम लोग ने जो registry editor then उसके बाद ग्रुप पॉलिसी के थ्रू हम लोग ने मैनुअली किए थे। जो देखिए सेम टू सेम मैसेज आ रही है, जो देखिए your virus and threat protection is manage by your organisation. जो देखिए आप इस छोटा सा एक टूल के साथ भी आप इजीली Windows Defender को डिसेबल कर पाएंगे सक्सेसफुली, अगर आप मैनुअली process को यूज करना नहीं चाहते हैं तो। अगर आप मैनुअली process को यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं मैनुअली process नहीं करना चाहता हूँ, बहुत सारा ऑप्शन अवेलेबल है, तो वहां पर customization करना पड़ेगा। अगर आप एक भी ऑप्शन को मिस्टेक कर देंगे तो, तो वो डिसेबल नहीं होगा। अगर आप उस ऑप्शन को करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं उस ऑप्शन को नहीं करूंगी, जस्ट मैं यहाँ पर इनेबल एंड डिसेबल का ऑप्शन है तो मैं यहाँ पर इनेबल कर दूंगी, तो यहाँ पर मेरा जो Windows Defender है डिसेबल हो जाएगा सक्सेसफुली। जो देखिए सेम टू सेम मैसेज आ चुका है। जो देखिए your virus and threat protection is manage by your organisation, तो वहां पर भी सेम टू सेम मैसेज आया था। जो देखिए आप इस process से, से आप Windows Defender को डिसेबल कर पाएंगे। Then उसके बाद यहाँ पर तो डिसेबल हो चुका है, एनेबल कैसे करेंगे? एनेबल करने के लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए enable windows defender, just यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए इससे पहले रेड कलर का ऑप्शन आ रही थी, जो देखिए यहाँ पर ग्रीन हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पर पॉपअप विंडो भी आ चुका है। तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से settings में आता हूँ। Settings में आने के बाद प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आता हूँ। Then उसके बाद Windows सिक्योरिटी में आ जाता हूँ। Then उसके बाद virus and threat protection में आता हूँ। Virus and threat protection में आने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये ऑप्शन एनेबल हो चुका है। इससे पहले ये option your virus and threat protection by your organisation बोल के एक मैसेज आ रही थी जो रेड कलर में। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए मैनेज settings में हम लोग गए थे। मैनेज settings में जाने के बाद temper protection को आप ऑन कर दीजिए। Then उसके बाद येस एंड नो का ऑप्शन आ जाएगा। Then उसके बाद आपका सिस्टम का जो भी Microsoft Defender antivirus है वो एक्टिव हो जाएगा। सो I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। मैंने दोनों ऑप्शन दिखाई दिया है, जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर लीजिए। जो देखिए अगर आप इस ऑप्शन को यूज करना चाहते हैं तो आप Windows Defender को real time protection and tamper protection को आप पहले डिसेबल कर दीजिए। अगर आप डिसेबल नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली virus डिटेक्टेड हो जाती है। तो मैं पहले क्लियर कर चुका हूँ। Then उसके बाद मैं आप लोग के लिए और भी एक ऑप्शन दिखाई देता हूँ। जो देखिए थोड़ी देर पहले मैंने Windows Defender को Windows 11 सिस्टम में कैसे डिसेबल करते हैं permanently. जो देखिए अगर आप उस मेथड का अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस ट्यूटोरियल को जरूर देख लीजिए। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में नहीं तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगी। जो देखिए अगर आप इस process का अप्लाई करना नहीं चाहते हैं तो आप इस process को भी अप्लाई कर दीजिए। जो देखिए इस process से भी आपका Windows Defender Windows 11 सिस्टम में
डिसेबल हो जाएगा Permanently. एंड ये भी process Permanently है। तो मैंने आप लोग के लिए दिखाई दिया है कैसे एनेबल एंड डिसेबल करते हैं step by step. अगर आप लोग Windows 10 अभी भी यूज कर रहे हैं तो Windows 10 में हम लोग कैसे Windows Defender को डिसेबल करेंगे एंड एनेबल करेंगे, अगर आपको नहीं पता है तो आप इस ट्यूटोरियल को जरूर देख लीजिए। जो देखिए ये ट्यूटोरियल मैंने थोड़ी दिन पहले यहाँ पर दिए हैं। I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो कैसे डिसेबल एंड एनेबल करते हैं Windows 11 सिस्टम में। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा जो न्यू वीडियो कब आ रही है। तो इसके लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करने के बाद ऑल में जरूर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and India question answer भी मिल जाएगा। आप लोग like and share and comment कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप लोग Windows 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो, तो आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में आ जाइए। प्लेलिस्ट में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए Windows 11 का ऑलमोस्ट ट्यूटोरियल अवेलेबल है। जो देखिए यहाँ पर 56 वीडियोस अवेलेबल हैं। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। एंड यहाँ पर Windows 11 का हिडन फीचर्स भी अवेलेबल है। एंड यहाँ पर आदर्श नेटवर्किंग का ट्यूटोरियल भी अवेलेबल है। अगर आप लोग ट्राई करना चाहते हैं तो यहाँ से ट्राई भी कर पाएंगे। I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो Windows 11 सिस्टम में Windows Defender को कैसे डिसेबल एंड एनेबल करते हैं step by step. तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं, मैं इसका भी लिंक दे दूंगी। अगर आप लोग इसको भी ट्राई करना चाहते हैं तो ट्राई कर पाएंगे। मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में registry editor में जाके जो भी हम लोग ने value data and name provide किए थे उसका भी लिंक दे दूंगी। आप इजीली देख के आपके सिस्टम में defender को एनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे। सो I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो प्लीज इस वीडियो को like and share and subscribe करना ना भूलिए। इसके साथ I think आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर उसको भी फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारा इन्फॉर्मेशन एंड वीडियो शेयर करता हूँ। So please like share and subscribe करना ना भूलिए। इसके साथ जरूर कमेंट भी जरूर करिए। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.